नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। ये है फरवरी 2021 की सबसे लकी राशि। 1 फरवरी से लेकर 28 फरवरी 2021 तक सातवें आसमान पर है इन राशि वालों का भाग्य। जी हां दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र की माने तो उन भाग्यशाली राशियों में से इन भाग्यशाली राशियों के बारे में हम बताने जा रहे हैं कि यह भाग्यशाली राशि 1 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक इनके ऊपर माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा दृष्टि बन चुकी है। 1 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक सातवें आसमान पर है इन राशि वालों का भाग्य। इनके ऊपर माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा दृष्टि बन चुकी है, जिसके कारण फरवरी के माह में इन राशि वालों के सितारे आसमान को छूते नजर आएंगे। इनकी सभी कष्ट और परेशानियां पलक झपकते ही अब दूर होगी। इन राशियों को अपने जीवन में बहुत बड़ी सफलता, बहुत बड़ी कामयाबी मिलने वाली है। इनकी कुंडली में यानी कि कई वर्षों के बाद राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है। दोस्तों चलिए अब जान लेते हैं कि आखिर ये कौन-कौन सी राशियां हैं जिनके ऊपर माता लक्ष्मी 1 फरवरी से लेकर 28 फरवरी 2021 तक काफी प्रसन्न हो चुकी हैं और इनकी झोलियों में धन की बरसात करने वाली हैं और ये बेहद ही लकी रहने वाली हैं। तो दोस्तों आपसे अनुरोध है कि वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। और दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि से इनकी आर्थिक जीवन के मामले में काफी मजबूत स्थितियां देखने को मिल रही है। इस 1 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक इनके किसी भी अच्छे क्षेत्र में निवेश कर सकते हैं और इस निवेश के द्वारा इनको बड़ा धन लाभ प्राप्त होगा, जिससे कि इनके आर्थिक लाभ के लिए अच्छा अवसर प्राप्त हो सकता है। दोस्तों धन लाभ के बेहतर अवसर इनको इस दौरान मिलेंगे और नए अवसर प्राप्त होंगे। निवेश के दृष्टि से काफी अच्छा समय इनके लिए साबित रहने वाला है। इसलिए इनके अपने अनुभव के अनुसार ही ये निवेश अगर करते हैं तो इनका नजरिया बेहद ही अच्छा रहेगा। इस समय में आर्थिक लाभ इनके अच्छे होंगे और ये नौकरी पेशा वाले लोगों की सैलरी में वृद्धि के योग बन रहे हैं। अगर इसलिए क्योंकि इस समय इनकी परिस्थितियों के अनुसार कार्य क्षेत्र करने की जो प्रतिभा होगी वह बहुत ही प्रबल होगी और अपने धन की रक्षा इस दौरान स्वयं करेंगे तथा कामकाज के प्रति जागरूक रहेंगे। दोस्तों आने वाला यह फरवरी का माह 1 फरवरी से लेकर और 28 फरवरी 2021 तक का ये जो माह रहेगा इन राशि वालों के लिए बेहद ही ज्यादा खास और फलदायी रहने वाला है। पैसों की स्थिति पर यह विचार करें तो इस दौरान इनकी पैसों से जुड़े हर स्थिति पर अब पूरा ध्यान देना इनके लिए अच्छे फैसले साबित होंगे, शत प्रतिशत सही साबित होंगे। अगर हम ग्रहों की गोचरी अवस्थाओं की बात करें तो दोस्तों इस समय शश नामक राजयोग और नीच भंग राजयोग का निर्माण शनि और गुरु फरवरी माह में कर रहे हैं। वहीं मकर राशि में यानी कि पांच पांच ग्रहों का एक राशि में रहना पंचग्रही योग बनने के कारण 1 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक इन राशि वालों के भाग्य अब खुलने वाले हैं और इनके जीवन में खुशियों की बरसात होगी।
जीवन साथी से अच्छे सलाह मिलने से योग बन रहे हैं और इस दरमियान जीवन साथी से पुत्र या संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। इनके माता पिता का पूरा समर्थन मिलेगा और आशीर्वाद मिलेगा, दादा दादी का भी आशीर्वाद मिलेगा और इनके लव पार्टनर के साथ बहुत अच्छी इस समय यानी कि आपस में प्यार रहेगा। बच्चों के साथ अधिक समय बिताते नजर आएंगे और आप अपने जीवन की बारीकी चीजों को आनंद लेने के लिए सही स्थिति पर पा सकेंगे। इन राशि वालों के जीवन में बहुत अच्छे यानी बदलाव देखने को मिलेंगे और संकेत इस दौरान मिल रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहली राशि है जिसके बारे में हम बताना चाहेंगे, जो कि फरवरी माह के महीने में लकी राशि रहने वाली है, वो है कन्या राशि। दोस्तों, कन्या राशि वाले जातकों को बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। इनके भाग्य के सितारे प्रबल हैं। इस दौरान कोई नया कार्य प्रारंभ कर सकते हैं जिसमें इनको सफलता मिलेगी और इनके अच्छे यानी कि गुणवत्ता के कारण, अच्छे व्यवहार के कारण लोग इनकी प्रशंसा करेंगे और इनकी जो पारिवारिक दृष्टि है वो भी बहुत अच्छी रहेगी। परिवार में माहौल अच्छा रहेगा, परिवार में उत्सव का माहौल देखने को मिलेगा और कुछ अविवाहित जातक के रिश्ते तय हो सकते हैं, शादी के नए रिश्ते आ सकते हैं और कुछ यानी कि आपके बिजनेस व्यापार में नई डील फाइनल होती नजर आएंगी, अच्छे सौदे होते नजर आएंगे जो आपको बड़ा धन लाभ देकर जाएगी। इन राशि वालों को बहुत ही यानी कि चमत्कारिक लाभ प्राप्त होगा। कन्या राशि वाले जातकों को यह फरवरी के महीने में जबरदस्त लाभ होगा। अच्छे योग बनते नजर आ रहे हैं, उन्नत के मार्ग प्रशस्त होंगे और जो समस्याएं थी वो समाप्त होंगी। शेयर मार्केट और लॉटरी सट्टा से जुड़े लोगों को इस समय अच्छा धन लाभ प्राप्त होगा। अविवाहित प्रेमियों के लिए यह समय बहुत अच्छा है। अगली जो राशि आती है दोस्तों, जिसकी हम बात कर रहे हैं, लकी राशि है, वो है मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए इस दौरान घर परिवार में खुशियां छा जाएंगी, माहौल बहुत अच्छा रहेगा। कामकाज के सिलसिले में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिलेगा और आप यात्राएं कर सकते हैं कामकाज के सिलसिले में और तेजी भी आएगी, आपके बढ़ोतरी आएगी आपके व्यवसाय में। आपके बिगड़े हुए सभी कामों में सुधार आएगा। कोई मित्र आपके सहायता कर सकता है और आपके लक्ष्य प्राप्त करने के लिए इस दौरान बहुत ज्यादा आपको प्रोत्साहित करेगा। इसके साथ ही आपके साथ भी खड़ा रहेगा और आपके इस दौरान परिवार के साथ चल रही समस्याएं भी सोल्यूशन मिल जाएगा और समाप्त होंगी। कारोबार में इसमें अपने परिवार का सहयोग मिलेगा पूरा और पिता से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, लेकिन ये कुछ ही दिनों तक रहेंगे। अगली जो राशि आती है दोस्तों, जो है लकी राशि फरवरी के महीने में, वो है यानी कि मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातकों का आने वाला यह 1 फरवरी से लेकर 28 फरवरी 2021 तक का समय काफी भाग्यशाली रहने वाली है और ये बहुत ही लकी राशि है। जीवन में इनके कई बड़े चमत्कार इनको देखने को मिलेंगे। आर्थिक मुनाफा मिलने के योग बन रहे हैं और व्यवसाय की स्थिति में सुधार आने की संभावना बन रही है। आपको अपने करियर में आगे बढ़ने के कई सुनहरे अवसर मिलेंगे। इस दौरान इस यानी कि दौरान अगली जो राशि आती है दोस्तों, वो है यानी कि सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही अवसर और बहुत ही सुनहरे अवसर मिलेंगे, जिसको इनको अमीर होने से कोई नहीं रोक सकता। ये इनके सारे मतभेद दूर होंगे और मजबूत स्थितियां बनेंगी। इन्हें पुनः धन प्राप्त होने वाला है।
इनके नए प्रेमी प्रेमिकाओं से संबंध अच्छे बनेंगे। और दोस्तों, अगली जो राशि आती है वो है धनु राशि। धनु राशि वाले जातकों को इस दरमियान लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मौका मिलेगा। जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा और रुपए पैसे संबंधित रोज़गार में आपकी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और कोई भी चल रही परेशानी या समस्याएँ थी वो सॉल्व होगी और निजात मिलेगी। वैवाहिक जीवन में सुख शांति का अनुभव प्राप्त कर पाएँगे। व्यापार में, व्यापारिक क्षेत्र में लाभ प्राप्त होगा। कई सौदे, कई डील फाइनल होती नज़र आएँगी और कई जो मुसीबतें थी वो दूर होती नज़र आएँगी। कुछ ऐसे डील थी जो आपके रुक गई थी पिछले माह में, वह एक फरवरी से लेकर और 28 फरवरी 2021 के बीच आपकी पूर्ण होती दिखाई देगी और स्टूडेंट के लिए कामयाबी से भरा रहेगा। अगली जो राशि आती है दोस्तों, वो है मीन राशि। मीन राशि वाले जातकों के लिए भी कई उपलब्धियों लेकर आएगा ये फरवरी का माह। कई चमत्कारिक लाभ देखने को मिलेगा, धन में लाभ होगा और लोन के लिए अगर आपने आवेदन किया था तो लोन मंजूर होता हुआ दिखाई देगा, जो कि आपके लिए बहुत लक, गुड लक हो, साबित होगा और अपने धन संपत्ति ऐश्वर्य में वृद्धि करते नज़र आएँगे और उच्च अधिकारियों से बेहतर संबंध प्राप्त होंगे और आपके नए नए आइडिया आपको बहुत काम है। तो अगली जो राशि आती है वो है कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातकों के लिए भी बहुत शानदार रहने वाला है। एक फरवरी से लेकर 28 फरवरी 2021 का समय इनके लिए शानदार रहेगा। किसी चमत्कारिक से कम नहीं होगा। इनकी राजनीतिक यानी कि कैरियर इनका बहुत अच्छा रहेगा। राजनीतिक लोगों से उठना बैठना हो सकता है, मान सम्मान इनको मिलेगा, रुतबा बढ़ेगा और इनकी वित्तीय स्थिति काफ़ी मज़बूत होगी और इनके नए नए फैसले ले सकते हैं अपने व्यापार और बिज़नेस में। इनके नौकरी में पद प्रतिष्ठा प्राप्त होते नज़र आएँगे। सैलरी में वृद्धि के योग बन रहे हैं। सरकार की तरफ़ से इनको मदद मिल सकती है या सरकार की तरफ़ से कोई कार्य ये कर रहे हैं तो इनको अच्छा धन लाभ देखने को मिलेगा और इस समय इनके पूजा पाठ में भी मन लगेगा। धार्मिक कार्यों में इनकी रुचि बढ़ेगी। धर्म कर्म के कार्य करते नज़र आएँगे और लोगों की आर्थिक मदद करते नज़र आएँगे। इनके पुराने कार्य पुनः प्राप्त यानी पुनः से शुरू कर सकते हैं और इन कार्यों के दम पर ये आगे बढ़ते नज़र आएँगे और जीवन में तमाम चल रही कठिनाइयों से ये निजात मिलेगी और इनके जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा, घर परिवार का सपोर्ट मिलेगा, लव पार्टनर के साथ बहुत अच्छी स्थिति रहेगी और स्टूडेंट के लिए कामयाबी से भरा रहेगा। एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपको खुशखबरी मिलेगी या किसी कंपटीशन के एग्ज़ाम दिए थे और रिज़ल्ट आने का इंतज़ार कर रहे थे तो आपके पक्ष में आता हुआ दिखाई देगा। विदेश में रह रहे जातकों को भी बहुत अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। यानी 1 फरवरी से लेकर 28 फरवरी 2021 तक इन राशि वालों के भाग्य अब बुलंदियों पर रहने वाले हैं। इन राशि वालों के जीवन में कई तरह की उपलब्धियाँ प्राप्त होने वाली है। इनके जीवन में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहने वाली है। इनके जीवन में तमाम तरह की जो मुश्किलें चली आ रही थी वो समाप्त होने वाली है और इन्हें धन लाभ और माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा बनने वाली है। माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि से इन राशि वालों के जीवन में सारे बिगड़े काम बनते नज़र आएँगे और इन्हें माता लक्ष्मी जी इस फरवरी के महीने में कई नए सौगात देकर जाएंगी और इनके यानी कैरियर में बड़ी उपलब्धि हासिल होगी, नई नौकरी लगने के योग बनते नजर आ रहे हैं और दर दर की ठोकरें खा रहे जातकों को नई नौकरी मिलने से इनके मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और नई कंपनियों से ऑफर आ सकते हैं। जीवन के कई प्रकार के कष्ट दूर करते नजर आएंगे और माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि से इनके सारे बिगड़े काम यानी पूरे होंगे। इन्हें अनेक प्रकार के लाभ होगा, सामाजिक दायरा में इनका मान प्रतिष्ठा बढ़ेगा, रुके हुए पेंडिंग कार्य पूरे होते नजर आएंगे और ये अपने व्यापार को एक नई विस्तार देते नजर आएंगे और पार्टनरशिप में, साझेदारी में व्यापार कर रहे हैं तो इन राशि वालों के जीवन में तमाम तरह के उपलब्धियां हासिल होंगी और आपस में जो मतभेद थे वो दूर होंगे। यानी कुल मिला के कहा जाए तो इन राशि वालों के आने वाले यह फरवरी का महीना किसी चमत्कार से कम नहीं होगा और इन्हें अनेक प्रकार के लाभ के योग बनते दिखाई दे रहे हैं। तो दोस्तों, अगर इनमें से कोई आपकी भी राशि है या नहीं है तो कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जरूर आप लिखें और सच्चे दिल से कमेंट में जय माता दी लिखें। और दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय माँ लक्ष्मी।